हेलो दोस्तों, sociology classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Exploitative Model के बारे में। हम Models of Urban Growth में बहुत सारे मॉडल के बारे में स्टडी करते हैं, जहां पर अर्बन किस तरीके से डेवलप होता है, सिटीज़ किस तरीके से डेवलप होते हैं, इसके बारे में बहुत सारे मॉडल्स बहुत सारे थिंकर ने दिए हैं। यहाँ पर हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया है कॉन्सेंट्रेटिक जोन मॉडल जो बुर्गिस ने दिया है, फिर देखे हैं सेक्टर्स मॉडल जो होमर हॉयट ने दिया है, और मल्टीपल न्यूक्ली मॉडल जो हरिस एंड उलमैन ने दिया है। आज हम देखेंगे कि Exploitative Model क्या है, इसके बारे में आज के क्लास में हम डिटेल देखेंगे। अगर आप लोगों ने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखा है तो आप लोग मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, वहाँ पर Urban Sociology का प्लेलिस्ट है, वहाँ पर ये सारे क्लासेस आपको मिलेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को Like और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. इस चैनल पे आपको sociology रिलेटेड सारे वीडियोस मिलेंगे जो IGNOU के साथ साथ कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो आपको हेल्प करेगा। यहाँ पर प्लेलिस्ट से आप प्लेलिस्ट से स्टडी कर सकते हैं, ये आपको हेल्प करेगा। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। हम आज का क्लास जो है ये Exploitative Model के बारे में है। यहाँ पर अर्बन ग्रोथ के जो मॉडल्स है इसमें से जो Exploitative Model है ये थोड़ा अलग तरीके का मॉडल है। बाकी तीन मॉडल एक तरीके का है और Exploitative Model अलग तरीके का है। यहाँ पर Exploitative Model में हम मेनली क्या स्टडी करते हैं, Exploitative model three semi circular concentric zone में बटा हुआ है। यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं, एक्सप्लॉयटेशन का जो भी चीज़ें हैं ये समझाई जाती है on the basis of ownership of resources and ability to pay. यानी कि इसमें आपको देखा जाएगा कि किसके पास चीज़ों का ओनरशिप है, रिसोर्सेस को कौन ओन कर रहा है और कौन ज़्यादा पे कर रहा है टैक्सेस। इसके बेसिस पे ये मॉडल तैयार किया गया है। इस मॉडल से हम समझ सकते हैं कि मानी, पैसा किस तरीके से सिटीज़ में फ्लो होता है, ये कैसे इनर सिटीज़ से आउटर सिटीज़ तक चीज़ें फ्लो करती है, पैसा किस तरीके से जाता है, जो भी स्लम में रहते हैं उसके बाद वर्किंग क्लास, उसके बाद जो भी हायर क्लास है उन तक पैसा किस तरीके से पहुंचता है और कौन किसको किस तरीके से एक्सप्लॉइट करता है। इसलिए इस, इस जो मॉडल है, ये मॉडल का नाम ही है Exploitative Model. मतलब यहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन की बात की जा रही है कि किस तरीके से कोई एक दूसरे को एक्सप्लॉइट कर रहा है।
यहाँ पर जो मॉडल है, ये मॉडल तीन सेमी सर्कुलर कॉन्सेंट्रिक जोन में डिवाइड किया गया है। पहला है the city of death, फिर है the city of need और आखिर में है the city of superfluity. इसके अलावा भी हमें और दो कॉन्सेप्ट्स याद रखने होंगे, जो है Death Tax और Machine Tax. अब देखते हैं ये सारे चीज़ें क्या है। Exploitative Model में जो चीज़ें हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर तीन सेमी सर्कुलर चीज़ें हैं। एक नंबर पर है city of death, दूसरा है city of need, फिर है city of superfluity. और Death Tax और Machine Tax में यहाँ पर बटा हुआ है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक रिवर का सिंबल है, लेकिन यहाँ पर रिवर भी हो सकता है, कोई एक बॉर्डर एरिया हो सकता है, या फिर कोई भी समुद्र हो सकता है। इस हिसाब से ये सिर्फ जस्ट एक मॉडल है, इसके बेसिस पे उन लोगों ने इस मॉडल को डिफाइन किया है। अब देखते हैं कि the city of death में क्या होता है। city of death इसको क्या क्यों कहा जाता है? ये जो city of death है, यहाँ पर कौन रहता है? यहाँ पर जो लोग हैं, यहाँ पर मेनली जो स्लम डीलर्स हैं, स्लम के लोग हैं, वो लोग रहते हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन होता है। बाकी जो एरियाज़ है, बाकी जो दो कॉन्सेंट्रेटिक जोन है, वो लोग इनको एक्सप्लॉयट करते हैं। जो city of death में रहते हैं उनको एक्सप्लॉयट करते हैं। यहाँ पर जो लोग हैं ये बहुत ही गरीब लोग होते हैं। ये लोग मेनली हम जिनको कहते हैं स्लम्स में रहते हैं, वो लोग होते हैं। इन लोगों को दो तरीके का टैक्स पे करना पड़ता है। एक होता है Machine Tax, दूसरा होता है Death Tax. सिर्फ इनको टैक्सेस ही पे करना पड़ता है ऐसा नहीं, लेकिन इनके पास कुछ चीज़ों का कमी होता है। ये लोग जो सिटी सर्विसेज जो बाकी लोग लोगों को मिलता है इनको नहीं मिलता है, इनको बाकी चीज़ों का नहीं मिलता है, इनको हेल्थ अच्छी नहीं मिलता है, इनको खाना भी अच्छा नहीं मिलता है। यह इन ये लोग जहाँ पर रहते हैं वो वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग बसते हैं। यहाँ का डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होता है और मेनली ये जो city of death है इनको हम स्लम्स कहते हैं। यहाँ पर उन लोगों को दो तरीके का टैक्स पे करना पड़ता है। एक होता है Machine Tax और दूसरा होता है Death Tax. Machine Tax क्या होता है? ये जो लोग स्लम्स में रहते हैं, ये नॉर्मली जो एकदम छोटा वाला काम है, छोटा मोटा काम, ये काम करते हैं। उन लोगों को पैसा कम दिया जाता है उनके काम के तुलना में। इसके वजह से जो भी वो लोग एक्स्ट्रा काम करते हैं उनके हिसाब से उनको जितना पैसा दिया जाता है उनसे ज़्यादा काम करते हैं। वो जो एक्स्ट्रा पैसा है उसको ही कहा जाता है Machine Tax. मतलब वो लोग काम करने के लिए भी टैक्स पे करते हैं।
इसलिए उन वो लोग ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाते क्योंकि उनको पैसा ही कम दिया जाता है। फिर उनको देना पड़ता है Death Tax. Death Tax का मतलब क्या है कि higher prices of food, housing, consumer item, services, मतलब उनको खाने के लिए भी ज़्यादा पैसा देना पड़ता है, रहने के लिए भी ज़्यादा पैसा देना पड़ता है। उनको जो भी चीज़ें सामान खरीदेंगे, जो भी सर्विसेज वो लोग लेंगे, उन सारे चीज़ों के लिए उनको ज़्यादा पैसा देना पड़ता है। मतलब उनके जीने के लिए भी उनको ज़्यादा पैसा देना पड़ता है। इसलिए उनको इस ये जो टैक्स है इसको कहा जाता है Death Tax. ये जो Machine Tax और Death Tax है ये डायरेक्टली हमारा जो इनकम टैक्स है इस तरीके का कोई टैक्स नहीं है। Machine Tax मतलब उनको पैसा कम दिया जा रहा है, मशीन की तरह उनको काम करवाया जा रहा है, इसलिए उसको Machine Tax कहा जाता है। और डेथ, Death Tax का मतलब उनको खाने के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं जीने के लिए वो नहीं दिया जा रहा है, इसलिए वो लोग जो पैसा दे रहे हैं एक्स्ट्रा उसको कहा जाता है Death Tax. अब देखते हैं the city of need. City of need में मेनली जो ब्लू कॉलर वर्किंग क्लास है वो लोग रहते हैं। वर्किंग क्लास मतलब जो ऑफिस वगैरह में काम करते हैं, इनको भी एक्सप्लॉइट किया जाता है। इनको जो इनके बाहर वाले जो क्लासेस है, जो हायर क्लास है, वो लोग इनको एक्सप्लॉइट करते हैं। जो पॉलिटिशियन, बिजनेसमैन है, वो लोग इनको एक्सप्लॉइट करते हैं। इनको भी Machine Tax देना पड़ता है, लेकिन ये लोग Death Tax पे नहीं करना पड़ता। ये लोग इनसे रिलीव हो जाते हैं कि उनको Death Tax नहीं पे करना पड़ता है। ये चीज़ हमको बहुत अच्छी तरीके से देखना होगा। जो city of death है वहाँ पर Machine Tax और Death Tax दोनों देना पड़ता है, और जो the, the city of need है इसमें सिर्फ Machine Tax देना पड़ता है, Death Tax नहीं देना पड़ता है। अब देखते हैं The city of superfluity. यहाँ पर क्या होता है, ये जो थर्ड रिंग है, आउटर मोस्ट रिंग है, यहाँ पर इसको कहा जाता है superfluity, the city of superfluity. यहाँ पर मेनली जो एंटरप्रेन्योर्स है, एलाइट पर्सन्स है, पॉलिटिशियंस, बिजनेसमैन, कॉरपोरेट्स, ये सारे लोग यहाँ पर रहते हैं। यहाँ पर वो लोग लेजर्ड लाइफ बिताते हैं, मतलब बहुत ही आराम की ज़िंदगी बिताते हैं। यहाँ पर ये जो लोग हैं वो बाकी दो जो कॉन्सेंट्रेटिक जोन है वहाँ के जो लोग हैं, वर्किंग क्लास और स्लम्स में रहने वाले जो लोग, उनको एक्सप्लॉइट करते हैं। उनको एक्सप्लॉइट करने के बाद जो पैसा मिलता है उनसे ये लोग ये सारे लेजर्ड लाइफ, लाइफस्टाइल, बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ, बड़ी-बड़ी घर, ये सारे चीज़ें लेते हैं। इसलिए ये जो ग्रुप है इसको कहा जाता है The city of superfluity.
अब यहाँ पर जो ये मॉडल है इससे हमें क्या समझ में आता है, इसमें हम, इससे हम क्या समझ सकते हैं। ये जो मॉडल है ये मेनली जो आउटर जोन है, आउटर जोन में लोग कम रहते हैं, जो सुपरफ्लुइटी, सिटी ऑफ superfluity है वहाँ पर लोग कम रहते हैं, लेकिन वो जो कम लोग हैं वो ही बाकी सारे लोगों को कंट्रोल करते हैं। ये जो पूरा का पूरा गवर्नेंस सिस्टम है, ये जो पूरा का पूरा सिटी होगा, ये सिटी के सारे लोगों को और सारी वर्किंग को यही एक ग्रुप कंट्रोल करता है, इसलिए इसमें एक्सप्लॉयटेशन भी ज़्यादा होता है। ये जो मॉडल है ये एक्सप्लॉयटेशन का एक बहुत ही अच्छा मॉडल है कि किस तरीके से सोसाइटी में या फिर सिटीज़ में एक्सप्लॉयटेशन होता है। ये जो प्रॉब्लम्स है किसी सोसाइटी में एक्सप्लॉयटेशन है, ये सारे पिक्चर्स को बहुत अच्छी तरीके से डिफाइन करता है। ये एक कंप्लीट थ्योरी है, एक कंप्लीट मॉडल है अर्बन ग्रोथ का। अर्बन ग्रोथ में क्या-क्या प्रॉब्लम्स है और किस तरीके से ये प्रॉब्लम्स तैयार होती है, इसके बारे में बहुत अच्छी तरीके से बताता है। ये जो पहले जोन में जो लोग थे, जब city of death में, यहाँ पर जो लोग हैं वो लोग ज़्यादा ग्रो क्यों नहीं कर पाते, इनका ग्रोथ कम क्यों होता है, इनके पास पैसा कम क्यों होता है, इसका कारण है ये इन लोगों को जॉब्स अपॉर्चुनिटी कम, कम मिलता है, ये लोग अपने स्किल्स डेवलप नहीं कर सकते, इनको ट्रेनिंग भी कम मिल-, मिलता है, इस वजह से वो लोग ज़्यादा एक्सप्लॉयट होता है और इन एक्सप्लॉयटेशन की वजह से ही उनको जॉब्स वगैरह, स्किल्स वगैरह, ट्रेनिंग वगैरह ये सारे चीज़ें नहीं मिलती है। इन लोगों को दो तरीके का टैक्स जो पे करना पड़ता है, इसके वजह से उनको बहुत पैसा कम पड़ जाता है अपने जीने के लिए। इसके वजह से वो लोग अपना जो पैसा है वो इन्वेस्ट नहीं कर सकते, आगे की जो जनरेशन है उसको पास आउट नहीं कर सकते। और इनके मुकाबले अगर हम देखें जो भी city of superfluity में है, उनके पास बहुत ज़्यादा लेजर्ड लाइफ है, उनके पास जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा होता है, वो लोग बहुत अच्छी जगह पर स्टडी कर सकते हैं, बहुत अच्छी तरीके का ट्रेनिंग ले सकते हैं, क्योंकि इनको कोई एक्सप्लॉइट नहीं कर रहा है, इनको कोई Death Tax या फिर Machine Tax नहीं देना पड़ रहा है। इसलिए ये मॉडल बहुत ही एक कॉम्प्रिहेंसिव मॉडल, जिससे हम ये अर्बन ग्रोथ के बारे में अच्छी तरीके से जान सके। जो भी सिटीज़ में फंक्शनिंग है, वर्किंग है, किस तरीके से पॉलिटिशियन या फिर बिजनेसमैन एक्सप्लॉइट करते हैं और स्लम डीलर्स किस तरीके से एक्सप्लॉइट होते हैं, इसके बारे में ये कॉम्प्रिहेंसिवली बताता है। ये मॉडल बहुत ही एक इंपॉर्टेंट मॉडल है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, और हमें कोई अगर सिटी को जानना है इसके हिसाब से भी ये बहुत एक अच्छा मॉडल है। अगर आज का क्लास आपको अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग। तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।